आज की क्लास में हम EDP कनेक्टर के बारे में और अच्छे से समझेंगे कि ये काम कैसे करता है बेसिकली ये है तो डिस्प्ले कनेक्टर जैसे LBDS कनेक्टर होता है वैसे ही SOC आर्खिटेक्टर से EDP कनेक्टर स्टार्ड हो गया तो आज का जो समेटिक लिया है वो है HP 15R का मतलबोर का जो पार्ट नंबर है वो है LA-A992P और इसमें जो प्रोसेसर लगा है वो हैस्वेल का है याने की 4th generation का SOC CPU लगा है अगर हम यहाँ पर ध्यान दें तो SOC से EDP सिगनल आउट हो रहा है और अगर डिस्प्ले कनेक्टर को देखें तो यहाँ पर LBDS port लिखा है याने की LBDS कनेक्टर इससे पहले की क्लास में हमने दो कंडिशन को देखा था जैसे की एक में हमारे जो और यह सिगनल डिस्प्ले में जाके डिस्प्ले में ग्राफिक्स बना रहा देखें यहाँ पर एक नोट है वो यह अगर जो LBDS सिगनल जीप्यू से आउट होते हैं जीप्यू से मतलब होता है ग्राफिक प्रॉसेशर उनिट याने की ग्राफिक चिप अगर हमारे LBDS सिग आउट के डिस्प्ले कनेकटर को जाता है और आपने यहाँ पे यहाँ पर पहली वीडियो क्लास को देखा और इसके अंदर हमने complete explanation दिया है कि जो हमारा LVDS connector होता है उसमें हमने क्या क्या चीज को चेक करना है और EDP connector में हमने क्या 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 चेक करना है और जो EDP to LVDS connector होता है उसमें हमने क्या क्या चीज को चेक करना होता है और display connector को हम तभी चेक करते हैं जब हमार पास laptop आता है उसमें internal display नहीं आ रही external display complete आ रही है तब उस case में हम अपने display connector को dim display problem लेट चेक करते हैं या फिर हमारा जो graphics है वो proper नहीं बन रहे हैं flickering हो रहे हैं color change हो रहे हैं और या पिर हमारा camera नहीं चल रहा है या पिर हमारा mic नहीं चल रहा है उस condition में हम अपने display connector को चेक करते हैं और इसको हम LVDS और ADP connector के नाम से भी जानते हैं तो यहाँ पर हम complete information दे रहे हैं कि इसको हमने कैसे trace करना है और जो हमारे data path होता है उस path में component अगर लगा है अगर zero home की register लगी है जिसको हम feasible license कहते हैं अगर वो open हो गई है तो हमने उसको कैसे repair करना है या फिर कोई capacitor ground के साथ लगा है वो short हो गया है तो उसको हमने कैसे check करना है तो यह सारा explanation आपको इन वीडियो के अंदर मिलने वाला है तो आप अगर beginner student है तो please मेरे channel से आप जुड़िए मुझसे आप online और offline course के मादियम से जुड़ सकते हैं जिसके अंदर हम आपको laptop repairing के chip level information देंगे और यह basic to advance होगा theory plus practical होगा और जितनी भी generation latest आती रहेंगी उस सब आपको information मिलता रहेगा वीडियो के मादियम से और एक as a engineer आपको यह confirmation रहेगा कि हमारा circuit किस तरीके से work करता है जब हम power button दबाते हैं तो क्या होता है जब हम अपने laptop में set down करते हैं तो कैसे set down होता है वो complete information आपको मिलने वाली है यहाँ पे क्योंकि आप और gate, nor gate, end gate और जितनी भी IC हैं इनके बारे में complete जानकरी रखेंगे उनके power root को जानेंगे, feedback को जानेंगे enabling pin को जानेंगे, entry pin को जानोगे तो यह सारा चीज आपको one by one आपको day routine में मिलता रहेगा इससे आप laptop को बहुत अच्छी तरीके से repair कर पाएंगे क्योंकि आपको हर circuit के बारे में पता होगा तो वो किस तरीके से काम करता है यहाँ पर आपको network register जैसे क्या आप देख रहे हैं अब उनके खराब होने से क्या होता है water damage होने पर उसमें fungus आ जाती है तो वो कैसे misbehave करते हैं तो उनको हमने कैसे check करना है चाए हम multimeter से check करें चाए DSO से check करें या फिर basic troubleshooting से उनको repair करें complete explanation आपको मिलने वाली है तो ज़्यादा से ज़्यादा channel पर जुरिए हम आपको live class भी देंगे और live class के अंदर हम practical information देंगे क्योंकि data तो आपको तियोरिक के मादिम से मिली जाएगा तो अगर आप जुरते हैं तो आइसी की complete हर एक पिन के बारे में चाहिए हो आईयो की 128 पिन हो complete explanation रहेगा डिस्प्ले कनेक्टर के जितनी भी पिने हैं चाहिए वो 30 पिन का कनेक्टर हो चाहिए 40 पिन का हो सारी चीजें वन बाई वन आपको बताए जाएंगे किस पिन से क्या काम होता है चाहिए charging ICO चाहिए पावर ICO जितनी भी उनकी main supplier वो कैसे बनती है enabling कैसे बनती है उनका जो boot pin है वो कैसे काम करता है वो सारा रहेगा तो प्लीज चैनल को ज़्यादर सब्सक्राइब कीजिए शेर कीजिए वीडियो अच्छा लगे तो आपको दिख रही है वो हमारे DMIC clock और DMIC data की पिने है यानि की जो laptop में जो front में mic होता है उसकी पिने हैं यह तो यह सब आपने देखा आज की class में कि LBDS connector क्या होता है और EDP connector क्या होता है और EDP to LBDS connector क्या होता है तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा osmatic को read कीजिए जहां पे आपको बारीक से बारीक knowledge मिलेगी और साथ के साथ जो scrap laptop है उनमें practical कीजिए जब आप theory को practical में महसूस करेंगे तो आपको repairing करना बहुत easy हो जाएगा पूरा वीडियो देखने हैं थैंक यू दन्यवाद